Hello everyone, very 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 warm welcome to Kelvin. जैसा कि आपको पता है दोस्तों, हम लोग लगातार आप लोगों के लिए नीट से रिलेटेड छोटे से छोटे अपडेट्स आपको देते जा रहे हैं ताकि आप लोगों को एक आइडिया लगा रहे कि नीट में क्या चल रहा है एग्जैक्टली। तो जैसा हमको पता है दोस्तों कि नीट की एक eligibility criteria होती है सत्रह साल, यानी कि सत्रह साल से कम वाले जो स्टूडेंट हैं वो एलिजिबल नहीं होते हैं नीट एग्जाम देने के लिए। पिछले कुछ टाइम से काफी जो स्टूडेंट्स हैं वो रिक्वेस्ट कर, कर रहे हैं एनटीए से कि भैया जो इसकी eligibility criteria है उसको थोड़ा सा एज को रिड्यूस कर दिया जाए। और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं दोस्तों एक ऐसे ही केस के बारे में जिसमें पिटिशनर, जो पिटीशन एक फाइल हुआ है दिल्ली हाई कोर्ट में और वो डिसमिस हो गया है। क्यों डिसमिस हुआ है, क्या पिटीशन है, आइए जानते हैं। बेसिकली दोस्तों पिटीशन इस तरीके से था कि जो स्टूडेंट है वो तेरह महीने छोटा है अभी, यानी कि सत्रह साल होने से। उसका कहना यह है, उसके जो काउंसिल है यानी कि जो उसका आ, को, जो कोर्ट में उन्होंने काउंसिल थे, उन्होंने ये बोला कि कम से कम मिनिमम एज फिफ्टीन होनी चाहिए। वहीं पर जो चीफ जस्टिस थे, जो बेंच के चीफ जस्टिस थे, उन्होंने ये बोला कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इंटरफेयर करना एक ऐसे रूल में जो ऑलरेडी बिल्कुल क्लियर है और जो एजुकेशन और पॉलिसी मेकर्स के हिसाब से बना हुआ है, यानी कि पहले से जो रूल बना हुआ है वो बिल्कुल सही है, उसमें कोई भी इंटरफेयर करने की जरूरत नहीं है, अनटिल एंड अनलेस उसमें कुछ ऐसी दिक्कत हो जो कंफ्यूजन, जो कंफ्यूजिंग हो, यानी कि समझ नहीं आ रही हो किसी बच्चे को या स्टूडेंट को। और उन्होंने ये भी रिमार्क यहाँ पे ऐड किया है कि आजकल के जो बच्चे हैं वो काफी ज्यादा एडवांस्ड हैं और पिछले अगर हम टू डिकेड्स की यानी कि पिछले बीस सालों की बात करें तो बच्चे ज़्यादा स्मार्ट होते जा रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं, जो एजुकेशन पॉलिसीज हैं जो बन रही हैं, जो ऑलरेडी बनी हुई हैं, उसका एस्टेब्लिशमेंट को कहीं ना कहीं छेड़ा जाए। तो यहाँ पर वो जो, जो दिल्ली हाई कोर्ट में प्ली फाइल हुई थी, यानी कि जो पिटीशन फाइल हुई थी, उसको डिसमिस कर दिया गया है। ठीक है, ये यहाँ पर इस पूरी की पूरी कहानी में हमने आपको बताया, इसका पूरा ब्रीफ वर्जन यहाँ पर दिया हुआ है। According to a PTI report, the Delhi High Court Tuesday dismissed with rupees ten thousand cost, यहाँ पे दस हजार रुपए का हर्जाना भरना पड़ा मेडिकल एस्पिरेंट को। Plea challenging the minimum age criteria of seventeen year, यानी कि जो सत्रह साल की eligibility criteria है नीट के लिए जो एनटीए ऑर्गेनाइज कराता है, उसमें इन्होंने चैलेंज किया था। वहां पर जो पीटीआई रिपोर्ट है उसमें यह लिखा था कि bench of chief justice DN Patel and justice Jyoti Singh said that fixing eligibility criteria was a matter of policy and it's so no reason to interfere, क्योंकि बहुत सिंपल है, पॉलिसी ऑलरेडी बनी हुई है, इसमें कोई छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है। जो eligibility criteria है वो according to the policy makers और जो लॉ है उसके हिसाब से बना हुआ है, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। तो ये था दोस्तों नीट के बारे में अपडेट। और इसके अलावा कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि सर एडमिट कार्ड कब आएगा, तो देखो एडमिट कार्ड तीन दिन पहले आना है, ये पहले से ही डिसाइडेड है और ये ऑफिशियली यहाँ पर डिक्लेयर तो नहीं हुआ है, बट हाँ बहुत सारे ऐसे सोर्सेज हैं जहाँ से पता चल रहा है कि तीन से चार दिन पहले ही एडमिट कार्ड डिक्लेयर होगा। तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, जैसे ही आएगा वैसे ही आपको बता दिया जाएगा। देखो यहाँ पर वही सब चीज लिखी है कि जो काउंसलर है यानी कि जो स्टूडेंट है जिसने बेसिकली पिटीशन फाइल किया है, उनके जो काउंसल है, उनके जो पिटीशनर है, उन्होंने ये बोला है कि जो age limit है वो should be fifteen. तो आप लोग थोड़ा सा कमेंट करके हमें बताइएगा कि क्या ऐसा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, क्योंकि मेरा इसमें कोई पर्सनल ओपिनियन नहीं है, I am just delivering the news जो बेसिकली अपडेट है। आप लोग हमें कमेंट करके बताइए कि आपका क्या सजेशन है, बेसिकली क्या जो age limit है वो इतना होना चाहिए या जितना age limit है उतना ही सही है। ठीक है, तो आप लोग जरूर से हमें कमेंट करके बताइएगा। साथ ही साथ जो भी बच्चे neet 2021 के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए free of cost all India test series हम लोगों ने लॉन्च कर रखी है, उसके बारे में आपको बताते हैं।
ये वो दोस्तों नीट की 2021 की ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज जो कि बिल्कुल न्यू पैटर्न पे है। बहुत सारे स्टूडेंट रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर हमें न्यू पैटर्न की टेस्ट सीरीज नहीं मिल रही है। जैसा हमें पता है कि नीट का इस बार पैटर्न चेंज हुआ है, उसके बेसिस पे ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, एक रुपया आपको नहीं देना है, सिर्फ आपको हमारे गूगल प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है which is free of cost. जो बच्चे आईओएस यूजर हैं, लैपटॉप पे यूज कर रहे हैं, उनके लिए ई काइट्स डॉट इन यानी कि वेबसाइट वर्जन भी अवेलेबल है। जो स्टूडेंट neet 2021 के लिए जा तो रहे हैं बट उनको पता है कि नहीं यार ठीक है इस बार मैं ट्राई करता हूं 2021 देने का, बट मेरा मेन टारगेट 2022 है, तो 2022 वाले बच्चों के लिए दोस्तों हम लोगों ने वन ईयर का वन ईयर का फुली बैच लॉन्च कर रखा है, जिसके अंदर हमारे यहाँ पे एक्सपर्ट फैकल्टीज आपको पढ़ा रहे हैं डेली बेसिस पर और आपका वीकली बेसिस पर यहाँ पे ऑल इंडिया लेवल पे टेस्ट भी होता है। अगर आप लोग उस बैच के बारे में दोस्तों जानना चाहते हो जो कि थर्टी फर्स्ट जुलाई को स्टार्ट हुआ है, तो जल्दी से उस बैच को ज्वाइन करिए क्योंकि टाइम काफी ज्यादा कम है और आपको मेहनत बहुत ज्यादा करनी है। एमबीबीएस सीट चाहिए ना तो आज से ही प्रिपेयर करना होगा। अगर आप 2022 के लिए टारगेट कर रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन का लिंक आपको दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। अगर आप neet 2021 के लिए एग्जाम देने जा रहे हैं, प्रैक्टिस के लिए भी जा रहे हैं, तो आप ये टेस्ट सीरीज को जरूर से फॉलो करिएगा which is free of cost. 10 test होंगे इसमें, पूरा शेड्यूल आपको कम्युनिटी पे मिलेगा यूट्यूब के, तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको कम्युनिटी से नोटिफिकेशन आ जाए। Thank you so much everybody joining us, all the best, जय हिंद।